सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से। बदलाव ही जीवन का सार है, जहाँ बदलाव नहीं वहाँ जीवन नहीं। मदद करने के लिए सिर्फ धन की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि अच्छे मन की जरूरत भी होती है। बुरे वक्त में कंधे पर रखा गया हाथ कामयाबी की तालियों से ज्यादा मूल्यवान होता है। जो नहीं मिला उसके लिए रोते रहोगे तो जो मिला है उसे खोते रहोगे। Aaj Ka Panchang सत्रह अगस्त दो हज़ार तेईस दिन गुरुवार, सावन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत द्वितीय तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नामक नक्षत्र शाम सात बजकर अंठावन मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत पूर्व फाल्गुनी नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से तीन बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर संतावन मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा सिंह राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य कर्क राशि पर दोपहर एक बजकर पच्चीस मिनट तक रहेंगे। इसके उपरांत सिंह राशि में प्रवेश करेंगी। आप सभी को चंद्र दर्शन और सिंह संक्रांति की शुभकामनाएं। कर्क राशि सत्रह अगस्त दो हज़ार तेईस दिन गुरुवार। वित्तीय लाभ की सूचना से आपको और आपके परिजनों को खुशी होगी। इससे यह भावना आएगी कि सब अच्छा हो रहा है। आप खुश मिजाज और संपर्क में आप खुश मिजाज और आकर्षक हैं। नए लोगों से मिले, इससे आपको नए अवसर मिलेंगे जो अनंतः आपके लिए फायदे का सौदा साबित होंगे। आप परिवार या घर की बनावट में कोई बदलाव लाने के बारे में सोच सकते हैं। आज आपकी कोई महत्वाकांक्षा पूरी होने वाली है। अपनी किसी पुरानी गलती से सीख लेकर आप और अधिक बेहतर तरीके से विचार कर पाएंगे। परिवारजनों के साथ मिलकर घर के नवीनीकरण अथवा रखरखाव संबंधित योजना भी बनेगी। अपने स्रोत और जानकारी के अनुसार स्थिति में बदलाव करें। आपकी इच्छा शक्ति प्रबल बनेगी। अपने लक्ष्य पर काम करते रहें। स्वभाव के नकारात्मक पहलुओं को दूर करते हुए प्रयत्न जारी रखें। मिले सम्मान की वजह से आपका विश्वास बढ़ा रहेगा। पार्टनर के विचारों को समझना कठिन हो सकता है। लो बी पी और शुगर की तकलीफ भी हो सकती है, ध्यान रखें। सावधानियां। किसी यात्रा का प्लान करने जा रही हैं तो उसे कुछ समय के लिए स्थगित कर दें।
कभी कभी किसी काम में मनोनुकूल परिणाम न मिलने से उदासी रहेगी, परंतु फिक्र ना करें, जल्दी ही समाधान भी मिल जाएगा। बजट का ध्यान रखकर ही खर्च करना उचित रहेगा। बात करते हैं लव लाइफ की। वैवाहिक संबंधों में एक दूसरे के प्रति मान सम्मान की भावना बनाए रखें। विवाहित व्यक्तियों के लिए कोई उचित रिश्ता आ सकता है। कुछ अच्छे वर्णव्य विचार आपके द्वारा आपके साथ तक पहुंचे हैं। आपने कई बार अपने साथी को यह बताया है कि वो आपके लिए कितना महत्व रखता है, लेकिन अब कुछ कर गुजरने का समय है। अपने क्रियाकलापों से अपने प्रेम को सिद्ध करें और आज के दिन क्रियान्वयन के लिए उपयुक्त है। आपके प्रेम की अभिव्यक्ति के द्वारा आपका साथी सुखी और आश्चर्यचकित महसूस करेगा। बात करते हैं करियर की। हाल ही में सहकर्मी आपसे ईर्ष्या के कारण असहयोगी रही हैं, लेकिन उनके सामने जोर से ना चिल्लाएं, क्योंकि ये अलग रूप में तोड़ मरोड़ कर आपके वरिष्ठ अधिकारियों तक पहुंच क्योंकि ये अलग रूप में तोड़ मरोड़ कर आपके वरिष्ठ अधिकारियों तक बहुत चालाकी से पहुंचाया जाएगा। बस कुछ समय के लिए ऐसे लोगों के साथ दूरी बनाए रखें। आपको कुछ अप्रत्याशित धन प्राप्त हो सकता है। विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश कर सकते हैं, इसीलिए किसी पर भी बिना सोचे समझे भरोसा ना करें। नया बिजनेस शुरू करने के लिए समय निकालें। हालांकि अभी सफलता ज़्यादा नहीं मिलेगी, परंतु निकट भविष्य में इसके उत्तम परिणाम मिलने वाले हैं। बात करते हैं सेहत की। सर्वाइकल तथा कंधों का दर्द बढ़ने से परेशान रहेंगे। व्यायाम और योग पर अधिक ध्यान दें। पिछले कुछ समय से आप अपने वजन में बढ़ोतरी महसूस कर रहे हैं। आप इसके बारे में काफी जागरूक हैं, लेकिन आप इसके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं। हो सकता है कि आज आपको इसके बारे में कहीं से कोई डाइट रूटीन मिल जाए। आप हल्का फुल्का व्यायाम भी कर सकते हैं। व्यस्त सड़कों पर ना घूमें क्योंकि आपको धूल मिट्टी से एलर्जी हो सकती है। मास्क पहनकर चलें। आज का उपाय, गरीबों को दान पुण्य करें, शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।